Hello students, myself Randeep Singh and हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकंड। क्या कह रहा है देखो, in an AP if the pth term is one by Q, ठीक है, नोट करो उनको गिवन कंडीशन डाल के। क्या कह रहा है, पीएथ टर्म यानी एपी आपको वन बाय क्यू गिवन है एंड ए क्यू आपको वन बाय पी गिवन है। Got it, got it. Then prove that the sum of first P Q term is this. Okay, तो सबसे पहले एपी का फॉर्मूला लिखेंगे हम। क्या होता है हमारे पास एपी का फॉर्मूला यहाँ पे हो जाएगा A plus P minus one D equals to one by Q. This is equation one. आ जाओ सेकंड पर, A plus Q minus one D equals to one by P, this is second equation. अब क्या करें, सब्सट्रैक्ट कर देते हैं इक्वेशन को। सब्सट्रैक्ट इक्वेशन वन फ्रॉम सेकंड, कोई सी भी कर सकते हो। A plus Q minus one D equals to one by P and A plus P minus one D equals to one by Q minus minus, इधर देखो Q minus one D minus P minus one D, ठीक है, equals to one by P minus one by Q. D common ले ले इसमें से तो क्या बचेगा, क्यू माइनस वन, और ये माइनस ओपन हो जाएगा तो दोनों से मल्टीप्लाई भी हो जाएगा। यहाँ एलसीएम ले सकते हैं Q minus P upon P Q, one से वन कैंसिल आउट हो गया, बचा कितना फाइनली उस पर नजर डालते हैं। ये डी है और ये Q minus P equals to Q minus P upon P Q, ये पूरा ब्रैकेट इससे कट जाएगा तो d इक्वल्स टू क्या बचा, वन बाय पी क्यू। मुझे बताओ d की वैल्यू समझ में आई या नहीं आई। इसको मैं किसी भी इक्वेशन पुट कर सकता हूँ तो a की वैल्यू मिल जाएगी मुझे, है ना। तो d equals to one by P Q put in equation one. One वाली इक्वेशन कहाँ है आपकी, ये रही, a plus P minus D equals to one by Q. ठीक है भाई, P की वैल्यू पता नहीं है, D की वैल्यू पता है one by P Q, Q से Q चला गया, ठीक है। A की वैल्यू निकालनी है हमें कायदे से, तो माइनस पी माइनस वन और ये P, ध्यान रखना ये P इसके डिनोमिनेटर में है कायदे से एक तरीके से, तो ये पूरा वैल्यू एक साथ बन चुट के जाएगा यहाँ से, है ना। Q तो अच्छा सॉरी सॉरी मैंने Q गलत काट दिया यार, थोड़ा ज़्यादा ही भावना में बह गया मैं। वेट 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 वेट, हाँ क्या कह रहा था मैं, P minus one और ये D की वैल्यू P बाई क्यू, ये मल्टीपल में लग जाएगा ना, वन बाई क्यू, ये ऐसे कटेगा नहीं इससे, है ना, पूरा उठ के उधर जाएगा लाइक that. ठीक है, अब आप एलसीएम ले सकते हो यहाँ पे। एलसीएम क्या आएगा, P बाई क्यू आएगा। अब देखो क्यू क्यू तो सेम है, उसको छोड़ो, P क्रॉस हो जाएगा यहाँ पर माइनस पी, फिर ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा, इससे मल्टीप्लाई भी हो जाएगा प्लस वन, समझ गए, this is your A value. थोड़ा सा ध्यान देना यहाँ पे कैलकुलेशन पे। क्या निकालना है, sum of first P Q, P Q की वैल्यू क्या होगी आपके पास, पी क्यू बाय टू और two A plus N minus one यानी P Q minus one D, यही होगी ना, यही वैल्यू पूछ रहा है आपसे। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, टू ये ए की वैल्यू क्या होगी आपकी, ये वाली वैल्यू होगी है ना, पी माइनस क्यू, एक सेकंड मैंने बार बार रिपीट लिख दिया यहाँ पे वैल्यू, एक सेकेंड फिर से लिख देता हूँ। देखो ये क्यू क्यू तो सेम है, इसका कुछ होगा नहीं, ये पी उठ के उधर जाएगा, यहाँ पर पी, फिर माइनस, अच्छा ये सेम ही है, मैंने सही लिखा है, इसका मतलब ये कैंसिल आउट हो जाएगा, one by P by Q बचेगा इसका वैल्यू, सही है, ठीक है। तो ए का वैल्यू भी वन बाय पी क्यू हो गया है, plus P Q minus one, और डी का वैल्यू भी हमारे पास वन बाय पी क्यू है, वाह भाई सेम ही हो गया है। तो यहाँ आप देखेंगे दोनों फैक्टर के अंदर मेरे पास one by P Q common है, बाहर निकाल लिया, तो इधर क्या बच गया, plus P Q minus one, ये कैंसिल आउट हो गया, वन बाय टू, अंदर कितना बचा, टू माइनस वन किया तो वन बचेगा, P Q plus one S P Q, यानी कि फाइनली आप देखोगे तो एस पी क्यू का वैल्यू कितना आ गया आपके पास, P Q plus one bracket close divide by two, this is your answer where P is not equals to Q. ठीक है, कंप्लीट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड।